Hello students, welcome to Abhimanu IAS. I am Gurvinder Kaur, Senior Faculty of Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. As you already know कि uh, Punjab PCS का जो एग्ज़ाम है वो लास्ट टाइम 2021 के अंदर हुआ था, तो टाइम काफ़ी हो चुका है स्टूडेंट्स। और जो हमारा प्रीवियस ईयर ट्रेंड है, जो प्रीवियस जो ट्रेंड्स देखे गए हैं 2012 से लेकर 2020 तक, एवरी you know two years के बाद नोटिफिकेशन आउट हो जाती है फॉर द पीसीएस। इस बार थोड़ा टाइम ज़्यादा चला गया, बट डेफिनेटली नोटिफिकेशन तो कभी भी आ सकती है इस टाइम पे। फाइनल जो हमारी you know जो एक रिपोर्ट होती है वो बिल्कुल रेडी है स्टूडेंट्स, तो नोटिफिकेशन किसी भी टाइम आ सकती है एज़ पर our information, ठीक है। So notification can be out for any time for Punjab PCS. So that's why students यहाँ पे हमें जो है वो यहाँ पे डिस्कस करना चाहिए कि हमें अपनी प्रिपरेशन को किस तरीके से आगे लेके जाना है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने आपको पहले यहाँ पे एक दिन पहले भी मैंने आपसे डिस्कस किया था for the you know age criteria से रिलेटेड हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था। आज यहाँ पे हम NCERTs के बारे में देखेंगे कि NCERTs कैसे रेडी करनी है स्टूडेंट्स, NCERTs का कितना इंपॉर्टेंट रोल है फॉर पंजाब पीसीएस एग्जामिनेशन। कि अगर आप इतना बड़ा अगर कंपटीशन दे रहे हो, ठीक है, ग्रेजुएशन लेवल तक का, तो उसमें एनसीईआरटी कहाँ तक रोल you know play करती है। ओके, ठीक है। तो सी सबसे पहले आप ये समझ ट्राई कीजिए यहाँ पे अंडरस्टैंड करने की, वो ये है स्टूडेंट्स की अगर आपको कोई ऐसा बोल रहा है कि सिर्फ NCERTs करके आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, देन इट इज़ रॉन्ग, ठीक है। ये बहुत ही you know गलत चीज़ है अगर आपको इस तरीके से कोई मिसगाइड कर रहे हैं। सी here students, NCERTs अकेले करके आप कभी भी you know PCS जैसा एग्जाम जो है वो उसको क्रैक नहीं कर सकते, बिकॉज आप एक कॉमन सेंस यहाँ पे ये लगाइए स्टूडेंट्स की जो एनसीईआरटी जो एग्जाम है उसमें आपको ग्रेजुएशन लेवल तक का एलिजिबिलिटी उसमें रखी गई है कि आपके पास ग्रेजुएशन होनी ही चाहिए। इट मीन्स कि वो आपसे ग्रेजुएशन लेवल तक का you know knowledge का आपकी चेक कर रहे हैं। So that's why NCERT plus two तक है, ठीक है। तो NCERTs जो हैं वो आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं करवा सकती। बट हाँ, डेफिनेटली यहाँ पे एक कैच ये है स्टूडेंट्स कि आप जब ग्रेजुएशन करते हो तो आप पीछे का जो भी आपका बेसिक स्कूलिंग होती है उसमें आप थोड़ा भूल जाते हो, तो उसको रिकॉल करने की ज़रूरत होती है सो दैट आप एडवांस जो अपने टॉपिक्स हैं उनको ज़्यादा अच्छे से कर पाओ। इसीलिए यहाँ पे स्टूडेंट्स NCERTs की जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ जाती है। मैं ऐसा नहीं बोल रही कि आपको एनसीईआरटी स्किप ही कर देनी चाहिए या आपको सारी एनसीईआरटी बैठ के बहुत अच्छे से पढ़ लेनी चाहिए फिर ही आप पेपर दो, तो इसमें तो स्टूडेंट बहुत ज़्यादा टाइम निकल जाएगा। अगर आप ऐसा, अगर आप सिक्स सिर्फ और सिक्स से टेंथ तक की NCERTs भी पढ़ने बैठो तो भी आई I think कि आपके टू मंथ कहीं नहीं जाने वाले, टू मंथ आप ज़रूर उसको पढ़ोगे। तो इतना टाइम नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आती है तो उसके बाद इतना टाइम तो नहीं होता आपके पास कि आप सारी एन सी ई आर टीज़ बैठ के पढ़ो, right. So that's why student यहाँ पे एन सी ई आर टीज़ जो है कौन कौन सी पढ़नी चाहिए, कितनी इंपॉर्टेंस है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। सी here student, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमें कौन कौन सी एन सी ई आर टीज़ पढ़नी है, ठीक है। एन सी ई आर टीज़ कौन कौन सी हमें यहाँ पे पढ़नी है, सबसे पहले उसी की बात कर लेते हैं हम। तो सी here students, N C E R Ts को हम यहाँ पे देखते हैं। सी here, जैसे कि ज्योग्राफी के लिए अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट, ज्योग्राफी के लिए स्टूडेंट जो आपको एन सी ई आर टी पढ़नी है वो सिक्स से लेकर ओल्ड सिलेबस की जो हमारी एन सी ई आर टी है, सिक्स से लेकर आपको टेंथ तक की एन सी ई आर टीज़ पढ़नी है। प्लस आपको प्लस वन प्लस टू की न्यू सिलेबस की एन सी ई आर टी पढ़नी है और साथ में आपको वर्ल्ड एटलस तो चाहिए। आप कोई भी वर्ल्ड एटलस परचेज कर सकते हो, चाहे आप ब्लैक ब्लैक स्वान का कर लो, ऑक्सफोर्ड का कर लो, ठीक है, कोई इशू नहीं है। सेकंड, अगर मैं पॉलिटी की बात करूँ तो स्टूडेंट उसमें एन सी ई आर टी कौन कौन सी प्लस वन और प्लस टू न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़नी है। फिर हमारी इकोनॉमी की उसमें सिर्फ और सिर्फ प्लस वन की एक ही एन सी ई आर टी आती है स्टूडेंट, उसको पढ़ना है, ठीक है। प्लस वन की एक ही एन सी ई आर टी आती है इकोनॉमी के लिए, उसी को पढ़ना है। अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट एंशिएंट हिस्ट्री के लिए तो उसमें आपको न्यू एन सी ई आर टीज़ की जो थीम है, प्लस वन प्लस टू की थीम्स आती है स्टूडेंट्स, न्यू एन सी ई आर टी की थीम पार्ट वन करना है। फॉर द मिडिवल हिस्ट्री आपको न्यू एन सी ई आर टी की थीम पार्ट टू करना है। सी here students, बहुत बार स्टूडेंट मेरे से हिस्ट्री के बारे में तो इतना पूछते हैं कि मैम ओल्ड पढ़े या न्यू पढ़े। सी here student, आप ओल्ड पढ़ लो न्यू पढ़ लो, इसमें कोई बात नहीं है। बात यह है स्टूडेंट कि आप एग्जाम किस हिसाब से दे रहे हो। एग्जाम जो है वो स्टूडेंट न्यू एन सी ई आर टीज़ को देख के बनता है, क्योंकि वो भाई अब के टाइम का एन सी ई आर टी देख के पेपर सेट करेगा, ना कि ओल्ड एन सी ई आर टीज़ को देख के पेपर सेट करेगा, ठीक है। तो ये एक बहुत कॉमन सेंस वाली बात है कि अगर एन सी ई आर टीज़ अपडेट हुई हैं तो उन्हीं को पढ़ना चाहिए ना, आप ओल्ड एन सी ई आर टीज़ क्यों उठा रहे हो, ठीक है। ओल्ड जहाँ पे मैंने आपको मेंशन किया है वहीं से आप पढ़ो, सिर्फ और सिर्फ, अदरवाइज आप मत पढ़ो, ठीक है। न्यू एन सी ई आर टीज़ को ही फॉलो करो, ठीक है। नेक्स्ट, मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आप N C E R T part three and world history के लिए student new N C E R T part three also, तो दोनों ही उसके अंदर उसके अंदर मॉडर्न और वर्ल्ड दोनों दी हुई है। तो आप थीम तीनों पढ़ोगे, आप theme number one two three, x plus one plus two की, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है। वर्ल्ड पॉलिटिक्स वाला वो नहीं पढ़ना आपको, एनसीईआरटी नहीं पढ़नी, थीम ही पढ़ने हैं आपको, तीन थीम पढ़ने हैं, ठीक है। ओके, लेट्स मूव फर्दर. देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है आर्ट एंड कल्चर के लिए स्टूडेंट आपकी एक ही एनसीईआरटी आती है प्लस वन की, ऑरेंज कलर की, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ वही एनसीईआरटी पढ़नी होती है और आपको कोई बुक भी नहीं पढ़नी होती इवन, ठीक है। इंटरनेशनल रिलेशन के लिए आपको एक प्लस टू की बहुत अच्छी एनसीईआरटी आती है और बड़ी इंटरेस्टिंग होती है, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, ठीक है, आप उसको पढ़ सकते हो, रिकमेंड, उसको आप रेफर कर सकते हो। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए स्टूडेंट एनसीईआरटी सिक्स से लेकर टेंथ तक की आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, प्लस आप लूसेंट की जनरल नॉलेज की बुक भी फॉलो कर सकते हो, बट आप जो है इसको ज़्यादा प्रेफर कीजिए, ठीक है। एनसीईआरटी फ्रॉम सिक्स से लेकर टेंथ तक। इन्वायरमेंट के लिए एक एनसीईआरटी आती है प्लस टू की, उसमें भी सिर्फ और सिर्फ आपको इकोलॉजी का पोर्शन रेडी करना है, ओनली एंड ओनली इकोलॉजी का portion for the environment purpose. Okay student, तो इस तरीके से आप एनसीईआरटीज को कवर कर सकते हो फॉर द पंजाब पीसीएस, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो मैं यहाँ पे, अ, यहाँ पे हम लेक्चर यहाँ पे, अ, क्लास को ओवर करते हैं, but before that if you want to, uh, join us, right, if you want to join us for the success in PPSC, तो हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है स्टूडेंट फर्स्ट, अ, फर्स्ट नवंबर 2023 से। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा स्टूडेंट, उस पे जाइए और जाकर अपना बैच के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, तो thank you, thank you so much, have a nice day, wish you very all the best, thank you, thank you so much.